जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty एंड BankNifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में एक शानदार तेज़ी वाला दिन हमें आज के दिन देखने को मिला है। अगर हम बात करते हैं ग्लोबल मार्केट्स की तो वहाँ से भी अच्छे संकेत हमें इस वक्त आते हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो डाउ हो या फिर यूरोपियन मार्केट्स हों। तो अब आगे की क्या पिक्चर जो है हम लोग पेंट कर सकते हैं, कैसी सिचुएशन जो है आगे चलते हुए जो है वो बन सकती है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक ही हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं ग्लोबल मार्केट्स को, डाउ नैस्डैक कल बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल बंद हुए थे। I think तीस चालीस पॉइंट ऊपर डाउ बंद हुआ था और सिमिलर केस हमें नैस्डैक में देखने को मिला था, तो वहाँ से तो कुछ खास क्यूज़ हमें देखने को मिले नहीं। यूरोपियन बाज़ारों की बात करें तो आज अच्छा खासा एक परसेंट से आधा परसेंट के आसपास जो है वो यूरोपियन मार्केट्स में तेज़ी है। दूसरी चीज़ अगर हम देखें तो आज दूसरा लगातार दिन है जब हमारा इंडेक्स Nifty ने जो एशियन पीयर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म किया है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग इस चीज़ को लेकर सरप्राइज थे कि यार एशिया में तो बिल्कुल तेज़ी नहीं हो रही है। रीजंस आपको पता है, चाइना में जो न्यू एक केसेस वगैरह फैल रहे हैं नमोनिया वगैरह के, उसको रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन अभी बाहर नहीं आ रही है मीडिया में, तो उसको लेकर थोड़ी चिंता है वहाँ के बाज़ार में। आज दोबारा से हैंगसेंग अगर आप देखो दो परसेंट नीचे आज हैंगसेंग बंद हुआ है, लगभग आधा एक परसेंट नीचे जो चाइना का मार्केट है वो बंद हुआ है। तो चाइना के मार्केट में इस वक्त अगर हम देखें तो एक्सेप्शन बना हुआ है, अनटिल और अनलेस वो चीज़ ग्लोबली स्प्रेड ना हो, जिसकी मैं होप करता हूँ टचवुड के ये चीज़ ना हो, बट अगर वो चीज़ स्प्रेड होती है या फिर किसी नए पेंडेमिक का अगर कुछ वो निकलता है तभी कुछ होगा, ठीक है, बिना मतलब इसका हवा या डर फैलाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ अभी चाइनीज़ मार्केट में दिक्कत है, वहाँ पे लगातार गिरावट आ रही है, लगभग अगर हम हैंगसेंग की बात करते हैं तो अच्छा खासा फॉल आ गया है, बट वो चीज़ स्प्रेड नहीं हुई है अभी तक, एटलीस्ट जो है आसपास के एरिया वाले मार्केट्स में। निक्केई आज आधा परसेंट के आसपास तेज़ बंद हुआ, तो वहाँ से भी एक पॉजिटिव रुझान ही हमें देखने को मिला। तो ग्लोबली तो कुछ दिक्कत नहीं है। आज यूएस का जीडीपी डेटा आने वाला है, ठीक है, तो उसके ऊपर नज़र रहेगी कि किस तरीके से वो डेटा आता है सबसे पहले, और उसके बाद बाज़ार उस पर क्या रिएक्शन देता है, बॉन्ड मार्केट क्या रिएक्शन देता है, वो सारी चीज़ें हम लोग आज शाम को देखेंगे एंड कवर करने वाले हैं। Nifty की बात कर लेते हैं अब। एक इंटरेस्टिंग फैक्टर जो इसमें डेफिनेटली दिखाई दे रहा है, अब Nifty का अगर आप फ्यूचर देखते हो ना, Nifty का फ्यूचर ये आपको दिखाई दे रहा है नवंबर फ्यूचर, ठीक है। नवंबर फ्यूचर में आपकी कल एक्सपायरी है, एक दिन बचा है, चालीस प्लस ज़्यादा, चालीस से ज़्यादा पॉइंट का हमें प्रीमियम इसमें दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, इस वक्त जो कॉल्स के प्राइसेस होंगे वो ऑन the higher side होंगे, ठीक है। मतलब अगर आप कॉल कैरी करके गए हो तो you need a good opening. मतलब मैं ऐसा ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि अच्छी ओपनिंग नहीं हो सकती, बट उसमें दिक्कत ये है कि अगर कल ओपनिंग पर ही ये जो प्रीमियम है फ्यूचर के वो क्रैश करते हैं या फिर थोड़ा भी कम होते हैं, तो आपका जो गैप अप का असर है वो उतना कम हो जाएगा। That is the reason जो है आज के दिन हो सकता है काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको स्पेशली एंड में जब ये मार्केट ऊपर जा रहा था और फ्यूचर्स ऊपर जा रहे थे तो एंड में काफ़ी अच्छा एक स्पाइक हमें कॉल्स में बीस हज़ार, एक सौ बीस हज़ार, डेढ़ सौ, बीस हज़ार, दो सौ की कॉल्स में देखने को मिला। तो it was a good day अगर आप एक ट्रेंड ट्रेडर हो, डायरेक्शनल ट्रेडर हो तो उनके लिए। यही चीज़ आपको bank Nifty में देखने को मिलेगी। लगभग सवा सौ पॉइंट का अगर आपको प्रीमियम एक दिन पहले bank Nifty में मिल रहा है तो definitely it is a I think first time जो मैंने ऐसी चीज़ देखी है in a very long time, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं चार्ट के ऊपर। कल मंथली एक्सपायरी है, सब लोगों को उम्मीद है ऑल टाइम हाई टच होगा। ऑल टाइम हाईज हम लोगों का जो लास्ट लगा था वो लगभग बीस हज़ार दो सौ पच्चीस का हम लेवल एक मान लेते हैं। ये एक बड़ा जो है वो रेजिस्टेंस लेवल हमारे लिए अब एज एन एक्ट करना चाहिए। बट उससे पहले एक रेजिस्टेंस हमारे पास आ रहा है, वो रेजिस्टेंस है हमारा बीस हज़ार एक सौ सत्रह का। बीस हज़ार एक सौ सत्रह एक रेजिस्टेंस आपके लिए बन के आएगा, अब वर्क करेगा, ठीक है। हम लोग एस जी एक्स Nifty अभी जो गिफ्ट Nifty है वो पंद्रह बीस पॉइंट ऊपर है, इसकी हम लोग ज़्यादा वैल्यू नहीं देखेंगे, तवज्जो देखेंगे आज यूएस किस तरीके से रिएक्शन देता है। Then जो इंपॉर्टेंट चीज़ होगी, अगर Nifty जो है कल के दिन बीस हज़ार एक सौ बीस के ऊपर सस्टेन करता है, then ही हम लोग लॉन्ग पोजीशन के बारे में सोचेंगे। अब आज मैंने टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्री ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे अपडेट्स दिए थे कि Nifty जब तक उन्नीस नौ सौ पच्चीस नौ सौ चालीस के नीचे नहीं आता है, गैप अप को ज़बरदस्ती शॉर्ट करने की कोशिश ना करें। सिमिलर केस bank Nifty में भी था और दोनों ने बहुत प्यारा इन लेवल्स पे सपोर्ट लिया और बहुत अच्छी रैली हम लोगों को देखने को मिली। Bank Nifty में तो आपको मौका मिला यार, काफ़ी अच्छा मौका एक बार के लिए मिला था, चवालीस हज़ार पचास के आसपास आया था। बट Nifty बहुत अच्छा स्ट्रेंथ सुबह से ही दिखा रहा था due to IT and then banks ने जो सेकेंड हाफ में एक बोलते हैं ना फ्रंट सीट ली, उसके बाद तो शानदार तेज़ी हमें इसमें देखने को मिली थी। अब अगर हम बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम लोगों को ध्यान रखनी है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे अगर हम चलेंगे तो आज आपने एक वर्टिकल मूव जो है Nifty में देख लिया है ऑलरेडी। जब इस टाइप का कोई पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे मूव आता है, जनरली जो गैप डाउन्स होते हैं वो बॉट इन हो जाते हैं, अनटिल और अनलेस कोई बहुत बड़ा गैप डाउन ना हो ड्यू टू ग्लोबल रीजंस। तो आपके लिए कल सपोर्ट पहला कौन सा होना चाहिए? पहला जो सपोर्ट आपके लिए बन के आएगा वो बन के आएगा बीस हज़ार चौबीस से लेकर बीस हज़ार का जो लेवल है, ये आपके लिए एक बड़ा सपोर्ट जो है वो एक्ट करना चाहिए। आ, तो ये जब तक नहीं टूटता है बाय एंड डिप्स की रणनीति हमारी Nifty में रहने वाली है। इसके नीचे अगर बाजार जाता है देन हम लोग शॉर्ट के बारे में सोचेंगे फॉर द टारगेट्स ऑफ 19,910 जो आ, कल की क्लोजिंग के आसपास का हाई था, यहाँ तक का एक डाउनफॉल हम देख सकते हैं। Bank Nifty की बात कर लेते हैं। बहुत अच्छा ब्रेकआउट, बहुत अच्छा स्ट्रक्चर Bank Nifty में डेफिनेटली दिख रहा है। कल हम ऑलरेडी इस चीज़ को डिस्कस भी कर चुके थे। आ, चार घंटे का टाइम फ्रेम लेते हैं। चार घंटे का अगर हम टाइम फ्रेम लेते हैं तो हमारे पास डेली टाइम फ्रेम पे बेहतर दिखेगा। हमारे पास जो है एक रेजिस्टेंस लेवल दिखाई दे रहा है, वो लेवल है चवालीस हज़ार सात सौ से आठ सौ की रेंज। ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस था। लास्ट टाइम जब मार्केट ने गैप अप किया था, यहीं से फिर एग्रेसिव सेल ऑफ हमें देखने को मिला था। तो इस चीज़ के ऊपर अब अपने को नज़र रखनी है। Nifty में गैप का रेजिस्टेंस आ रहा है और Bank Nifty में जो है चवालीस हज़ार सात सौ से लेकर आठ सौ के लेवल के रेजिस्टेंस आ रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि पुट कॉल रेशियो ना थोड़ा ओवर हीटेड है, 1.52 Nifty में है, 1.6 Bank Nifty में है। तो बेस्ट के सिनेरियो क्या होगा, फ्लैट ओपन हो, थोड़ा माइनर गैप डाउन हो और फर्स्ट हाफ में जो थोड़ा कंसोलिडेशन हो बाजार में, जिससे ये प्रीमियम है फ्यूचर का ये थोड़ा प्रीमियम कम हो जाए, हमारा जो Bank Nifty का फ्यूचर का प्रीमियम है ये थोड़ा कम हो जाए, श्रिंक इन हो जाए, कॉल्स के प्राइसेस थोड़े ग्यारह बजे के बाद बारह के बाद थोड़े सस्ते हो जाएं, देन हम लोग जो है एक अटेम्प्ट करें ऊपर की साइड के ब्रेकआउट्स का, तो बहुत अच्छा जो है वो सिनेरियो हम लोग को एज एन बायर जो है वो देखने को मिल सकता है, डायरेक्शनल ट्रेडर देखने को मिल सकता है। तो ये स्ट्रैटेजी ज़्यादा बेहतर रहेगी Bank Nifty के अंदर। अब Bank Nifty में सपोर्ट अपने को कौन सा खोजना है, ये बाजार ने आपको बताया हुआ है कि चवालीस हज़ार तीन सौ एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। चवालीस तीन सौ के नीचे जब Bank Nifty जाएगा तभी हम लोग शॉर्ट के बारे में सोचेंगे, अन्यथा यहाँ तक का कोई भी डिप जो है वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह देखा जा सकता है। तो thank you so much for watching guys, जय हिंद, वंदे मातरम।